यूगी सरकार के कैबिनेट मंतरी ओंपरकास राजबर ने बलिया में जनसवा को सम्मोजित करती हुए कहा कि वो अपने मन से ऐसा कानून बनाएंगे जिसके जरिये जिस गरीब के बच्चे इसकूल नहीं जाएंगे उनके माता पिता को पांच दिन थाने में रखूंगा वो भी बीना खाना पानी के सभा के दुरान मंतरी जी यही नहीं रुके उन्होंने बीजेपी सांसद हरिनाया राजबर को सरावित तक कर डाला यूगी सरकार के बड़े बोले मंतरियों की दिब्यांग एंपिछड़ा कल्यान मंतरी ओंपरकास राजबर बलिया के तश्ड़ा तहसील के गांधी पार्गी में जनता को समोजित करते हुए सारी हदे पार कर गए सरकार के उपलब्दियां गिनाते हुए मंतरी ओंपरकास राजबर ने कहा कि अपने मन का ऐसा कानून बनाऊंगा कि जिस गड़ीब का बचा इसकूल नहीं जाएगा उसके माता पिता को पा सिपाई को मंच खड़ा कर बताया कि यूपी में उनकी बिरादरी के सिर्फ छे एसो और तिन दर्जन सिपाई हैं जिनको उन्होंने अपनी ताकत से मंचाहा थाना दिलवाया है जो बिरादरी के हित के बारे में सोचते हैं अपनी पार्टी भासपा की बढ़ती लोग प्रि मंच परकास राजबर ने घोसिक के भाजपा सांसद अहिनिलाय राजबर को जर्या देसी सरा पीने वाला गुलाम बताया कहा कि यह सांसद गाधी जी के बंदर की तरह हैं जो सिर्फ पीने के लिए मुझ खोलता है हाला कि कभी भासपा के अध्यक्च और प्रदिस सरकार के म लोगों को नौकरी दी गई पोस्टिंग दी गई लेकिन उसी मंद से आपने ये भी कहा कि हमने अपनी विरादरी के कुछ लोगों को थाने और मनमुफीद जबहों पर भेजा तो फिर आपने और समाजवादी पार्टी के कारेकाल में पिर क्या आंतर रह जाएगा मेरे पुरी प्रदेश में 75 जिले हैं 18 कमिश्मरी है 22 करोड आवादी है और 9 करोड तीस लाख आवादी अकेले राजवर्जी की है जिसमें मात्रचा यसाई है चागो इतने लोगों की सुरक्षा की बांद कैसे करेंगे